स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डीएनआरएलएम से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डीएनआरएलएम में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है। महिलाओं को सरकारी योजनाओं का लाभ दिलाने के लिए यह काम करेगी योगी सरकार, जाने क्या होगा आगे। यूपी की योगी सरकार योजनाओं को पात्रों तक पहुंचाने में जुटी है। सरकार इसके लिए पूरी सक्रिय है। योजनाओं का लाभ पात्र महिलाओं को दिलाने के लिए विशेष शिविर 13 अप्रैल से शुरू करने जा रही है। प्रदेश सरकार अब महिलाओं के कल्याण के लिए चलाई जा रही योजनाओं का लाभ पात्र महिलाओं को दिलवाने के लिए विशेष शिविर आयोजित करेगी। 13 अप्रैल से दीदी 21 अप्रैल के बीच यह विशेष शिविर आयोजित होंगे सभी जिलों में। जी हाँ दीदी, सभी जिलों में ब्लॉक स्तर पर एक दिवसीय भव्य स्वावलंबन शिविर का आयोजन कर मिशन शक्ति 4.0 की विधिवत शुरुआत की जाएगी व प्रत्येक 15 दिवसों में उन ऐसे कैंप आयोजित किए जाएंगे। कैंप के माध्यम से सरकार द्वारा संचालित कल्याणकारी योजनाओं जैसे मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री बाल सेवा योजना, पति की मृत्यु उपरांत निराश्रित महिला पेंशन योजना के बारे में जानकारी देने के साथ ही पात्र लोगों का चिन्हांकन करते हुए लाभ भी पहुंचाया जाएगा। इन शिविरों के ज़रिए सरकारी योजनाओं के दायरे में आने वाले परिवारों, महिलाओं और बच्चों के आवेदनों की समस्त कार्यवाही आपको बता दें, इन वन विंडो कैंपस के माध्यम से पूरी की जाएगी। कैंप में फॉर्म भरने से लेकर सत्यापित करने और स्वीकृत करने वाले सभी अधिकारी व कर्मचारी को उपस्थित रहना होगा। महिला कल्याण निदेशक मनोज राय ने बताया कि मिशन शक्ति चार दशमलव ज़ीरो के तहत 22 अप्रैल को मुख्यालय महिला कल्याण के तत्वाधान में centre for advocacy and research CFAR संस्था के सहयोग से लखनऊ में मेगा इवेंट का आयोजन किया जाएगा। इसके तहत राज्य स्तरीय जागरूक मीडिया एडवोकेसी वर्कशॉप का आयोजन किया जाएगा। इसी क्रम में 26 अप्रैल को अलीगढ़, 28 अप्रैल को आगरा, 30 अप्रैल को सहारनपुर, 11 मई को कानपुर, 18 मई को मुरादाबाद, 20 मई को बरेली, 25 मई को देवी पटना, मंडल बहराइच में 6 जून को मेरठ, 9 जून को गोरखपुर, 11 जून को बस्ती, मंडल सिद्धार्थनगर में 16 जून को वाराणसी, 17 जून को मिर्जापुर, 20 जून को झांसी, 21 जून को चित्रकूट, 24 जून को प्रयागराज, 25 जून को अयोध्या और 28 जून को आजमगढ़। मंडल में सिफार संस्था के सहयोग से मंडल स्तरीय जागरूक मीडिया एडवोकेसी वर्कशॉप का आयोजन किया जाएगा। जैसा कि दीदी आप सभी को हमने जानकारी दे दिया है कि आप किस ज़िले में रहती हैं, आपके ज़िले में किस तारीख को लगेगी, तो इस वीडियो के मुताबिक आप अपना चयन कर लीजिएगा कि आपके ज़िले में कब यह कार्यक्रम होगा। जैसा कि आपको अभी बताया हमने, सरकार योजनाओं का लाभ पात्र महिलाओं को दिलवाने के लिए विशेष शिविर तेरह अप्रैल से शुरू करने जा रही है। आपके ज़िले में जब दीदी होगा आप लोग सहभागी जरूर बने। चलिए दीदी, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर दीदी आपको वीडियो देखना नहीं पसंद है, पढ़ना पसंद है, तो आप हमारी website Prerana TV channel dot com और डॉट इन को जरूर फॉलो कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को उस वेबसाइट पर समूह से जुड़ी हर प्रकार की जानकारियाँ मिल जाएंगी। तो चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद। जय आजीविका।